सुब ब्रा महुरत में आख खुलते ही यह मंत्र तीन बार बोलना और खुद चमतकार देखना दोस्तो सुख सम्रद्धी दौली चली आएगी दोस्तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुती खास होने वाला है क्योंकि आए में आपको पूझ गुरुजी पंडित प्रिदिमिर्स्राही के दौरा बताएगे काफी चमतकारिक और रामबार उपाए आपको बताऊँगा इस वीडियो में आप जानेंगे पूझ गुरुजी के अनुस्रा बताएगे कुछ चमतकारिक मंत्र और कुछ उपाय के बारे में दोस्तों जिन्य करने से आप अपने घर में सुक्सांती धन एस्वर की विरद्धी कर सकते हैं अगर घर में बहुत ज्यादा गरीबी रहती है या आपकी कोई ऐसी मनोकामना है जो बहुत समय से पूरी ने उपा रही है तो आपको पुझ्य गुरुजी का अनसरा बताएगे इन उपायों को एक बाद जरू सुना चाहिए दोस्तों उपायों को जानने से पहले आप सभी से हाँ जोलकर विंतिया के वीडियो को लाइक करते हैं और अगर आप बोले बाबा को सच्छे दिल से मानते उनकी पूझ्या करते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में हरार महादेव या स्री शिवाय नमुस्तव्यम जरू लिग दें जिससे कि आपकी जोई मनोकामना उसे महादेव जल्दी सल्दी दोस्तो पूरा कर दें तो दोस्तो देखे पूजी गुरुजी के अनुसरा सबसे पहला जो उपाय बताए गया है दोस्तो अगर आपकी कोई प्विशेश मनो कामना है जो काफी समय से पूरी ने उपारी है तो दोस्तो इसके लिए आपको करना ही है आपको एक चो मुकी आटे का दीपक बनाना है दोस्तो चो मुकी आटे का दीपक और दोस्तो एक आपको पीपल का पत्ता लेना है जो की साबूद और हरा पीपल का पत्ता होना चाहिए अब दोस्तो आपको करना ही है जो आप आटे का दीपक लेंगे उसमें दोस्तों आपको तिल का तिल भर लेना है और आपको चार लम्मी वाली बाती रख लेनी है आप रुई की बाती बनाए ठीक है और दोस्तों अब आपको उस दीपक में चुटकी बर काले तिल डाल लेने है अब देखे आपने जो पीपल का पत्ता लिया है उस पीपल के पत्ते को और आटे के दीपक को दोनों को अपने साथ लेकर किसी भी सिम मंदिर में चले जाएं ठीक है सिम मंदिर में जाकर सिबलें के पास बैठ जाएं ठीक है वहाँ जाकर आपको करना यह है जो अपने दीपक लिया है उस दीपक को आपको अपने सर के उपर से एक बार चुपचाप से वार लेना है कोई आपको देखेने इस तरीके से ठीक है दीपक को वार कर अपनी मनों कामरा को अपने मन में दोराते हुए या याद करते हुए आपको दीपक को पुरिजुलित कर देना है दीपक परिजुलेत करने के बाद अब देखिए जो आपने पीपल का पत्ता लिया है उस पीपल के पत्ते को अपने सीधे हाथ के अतिली पर रखना है और आपको अनाम का उंगली को दीपक में दुबोना है और अपने अनाम का उंगली से आपको उस पीपल के पत्ते पर अप मैं बोल देना है और फिर अपनी जो भी मनोकामना उसे माधेब से कह कर अपने घर चले आना है दोस्तो पूच्जी गूरी जी का नुसार इस वपाय को करने से आपके घर में धंदाने की विरद्धि होती है मालेच्मी का वास रहता है और आपकी जोई मनोकामना होती है बहुत जल्दी पूर्य होती है साथी पूजी गुरी जी का कहना है दोस्तो ये मंत्र बहुती पावरफुल मंत्र है दोस्तो इस मंत्र को जोई व्यक्ति सुबह बिरा मोरत में आँख खुलते ही तीन बार बोलता है या उसकी सिरद्दा है तीन बार, ग्यारे बार, एक्यावन बार या कुछ समय तक शिरीज शिवाएन मुस्तव्यम मंत्र का जब करते रहता है तो उसकी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी हो जाती है और घर में धन धाने सुक समर्द्दी की बरसात होने लगती है तो अगर आपको पूज गुरी जी करुशार बताएगे उपाय अच्छे लगी हो तो दोस्तों इन्हें फटा फट से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्छे मन से हरार महादेब जरू लेगते हैं जिससे कि आपकी जो यु मनोकामना है उसे महादेब जल्दी जल्दी दोस्तों पूरा करते हैं